नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे भाई इंडिया की जो फाइनल 25 मेंबर की स्क्वाड है फॉर the Asian cup, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे igor stimac साहब ने एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने क्लियर कट बोल दिया है कि जो फाइनल स्क्वाड होगी उसमें जो हमारे पिछले सिक्स सेवन मंथ के जो कोर ग्रुप ऑफ प्लेयर्स है थर्टी टू थर्टी फाइव प्लेयर, उनमें से ही सिलेक्ट किया जाएगा, जिसमें मतलब मोस्ट ऑफ द जो प्लेयर्स फिट होंगे उनको। एंड उन्होंने जो यंगस्टर है उनके लिए एक क्लियर चीज़ बोल दी है कि नो डाउट यंगस्टर को यहाँ पे फिफ्टी मैन की जो प्रोबेबल स्क्वाड है उनमें रखा गया है, लेकिन उसका वन ऑफ द रीजन भी ये है कि यहाँ पे अभी isl चल रहा है तो कुछ प्लेयर यहाँ पे इंजर्ड भी हो सकते हैं, लेकिन उनका चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है। उन्होंने बोला है कि वो यहाँ पे फाइनल स्कोर में जगह बना पाएंगे। दूसरी चीज़, उनको यहाँ पे जब जय गुप्ता, पुतिया या फिर पार्थिव गोगोई के बारे में पूछी गई तो उन्होंने क्लियरली यहाँ पे बोल दिया है कि नो डाउट इन्होंने यहाँ पे अभी जो करंट isl सीजन चल रहा है उसमें अच्छा किया है, लेकिन यहाँ पे जो नेशनल टीम का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है उन्होंने बोला है कि अब बढ़ चुका है। ऐसा नहीं होगा कि आप तीन चार पांच मैच isl में अच्छा करोगे और आपको नेशनल टीम में जगह मिल जाएगी। उन्होंने क्लियर कट बोल दिया है कि भाई अब आपको पूरे साल कंसिस्टेंट बेसिस पे यहाँ पे परफॉर्मेंस देना पड़ेगा एंड जो करंट क्रॉप ऑफ प्लेयर्स है नेशनल टीम में उनसे आपको बेटर दिखना पड़ेगा, तभी जाके हम यहाँ पे क्या बोलते हैं कि आपको नेशनल टीम में जगह बन पाएगी। तीसरी चीज, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज उन्होंने बोली है वो बोली है कि यहाँ पे जो recently under twenty three Asian cup qualifiers and Asian games हुए थे उसमें जितने भी अंडर ट्वेंटी थ्री प्लेयर्स खेले थे उनमें से किसी ने उनको कन्विंस नहीं किया। उन्होंने बोला कि इतना ज्यादा कोई क्वालिटी का डिफरेंस नहीं है between the current crop of players and जो यहाँ पे अंडर ट्वेंटी थ्री के प्लेयर था, जो कि मेरे लिए मेरे हिसाब से एक देखिए वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, लेकिन नेशनल टीम के लिए भी एक थोड़ा सा कंसर्न है और उसके साथ यहाँ पे indian football के लिए भी एक कंसर्न है कि आपके जो नेक्स्ट क्रॉप ऑफ प्लेयर्स आ रहे हैं, जो करंट प्लेयर्स है उनसे उनसे भाई आपको technicality wise and skillful wise यहाँ पे क्या बोलते हैं कि बेटर होने चाहिए, तभी जाके आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इंडिया अब यहाँ से आगे बढ़ सकता है। क्योंकि यहाँ से आगे बढ़ने के लिए आपको और ज़्यादा फिजिकलिटी की जरूरत नहीं है, आपको और ज़्यादा जरूरत है more technical and more tactically क्या बोलते हैं कि अंडरस्टूड प्लेयर। तो ऐसे प्लेयर जब आएंगे तभी जाके आपका क्या बोलते हैं कि आगे प्रोग्रेस बन पाएगा। और अगर फाइनल स्कोर की बात करें तो आपको थर्ड जनवरी से पहले सब, क्या बोलते हैं कि सबमिट करनी है एंड थर्टीएथ दिसंबर को यहाँ पे हमारी टीम दोहा में अपना कैंप स्टार्ट करेगी। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भाई ओसीआई एंड पीओआई के रिगार्डिंग। अगेन भाई यहाँ पे Kalyan Chaubey ने एक दूसरा स्टेटमेंट कल सोशल मीडिया के ऊपर दिया है और उन्होंने क्लियर कट बोल दिया है कि भाई ये टॉपिक और ये एक ये जो मुद्दा है वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड मैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड भी हूँ और उसके रिगार्डिंग हम काम भी कर रहे हैं। उन्होंने बोला है कि जो करंट यहाँ पे गवर्नमेंट के रूल्स है उसी के अराउंड हम यहाँ पे सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि जो हम काफ़ी सारे लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई ड्यूअल सिटीजन तो कभी नहीं अलाउ होगा, तो उसे कभी नहीं अलाउ हो सकता। देखिए ड्यूअल सिटीजनशिप तो I don't think so कि गवर्नमेंट अलाउ करेगी, तो आपको जो सोल्यूशन है वो दूसरा सोल्यूशन ही यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा। I think उसी के अराउंड यहाँ पे aiff एंड यहाँ पे गवर्नमेंट को सोचना पड़ेगा। एंड let's see यहाँ पे, क्योंकि Kalyan Chaubey हम सबको पता है कि गवर्नमेंट के साथ जुड़े हुए हैं, सो आई थिंक चांसेस भी है यहाँ पे, होप तो दिखती है, लेकिन सबसे पहला मूव गवर्नमेंट की ओर से क्या वो इंटेंशन आता है, I think that will decide the factor. And दूसरी चीज उन्होंने बोली कि जो भी ओसीआई पीओआई प्लेयर है जो इंडियन ओरिजिन के हैं उनको यहाँ पे उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि आप यहाँ पे हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं एंड uh, हम आपको यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सारी जो डिटेल है वो प्रोवाइड करेंगे। तो let's see इसका क्या यहाँ पे नतीजा निकल के आता है, क्योंकि ये देखिए ये ऐसा तो मामला नहीं है कि आपका एक दो महीने में सोल्व हो जाएगा। I think it will take some time, but होप है वहाँ पे, तो लेट होप सो अगर ये होता है देन डेफिनेटली जो हमारी प्रोग्रेस है वो और ज़्यादा रैपिड वे में यहाँ पे क्या बोलते हैं कि नेशनल टीम की परफॉर्मेंस आई थिंक वो तो यहाँ पे डेफिनेटली इंक्रीज हो सकती है। लेट मी नो गाइस आपका क्या थॉट्स है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भाई जो हमारे फॉर्मर इंडियन कैप्टन है bhaichung bhutia, उन्होंने यहाँ पे रिसेंटली भाई जो aiff में मिसमैनेजमेंट चल रहा है regarding the Saji sacking and all of that thing, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे स्टेटमेंट बताया है और उन्होंने बोला है कि जो यहाँ पे aiff ने एग्जीक्यूटिव कमेटी की ड्राफ्ट मीटिंग्स है उनको जिस तरह से उन्होंने चेंज किया, उन्होंने बोला कि ये काफ़ी बड़ा ऑफेंस है एंड इसका जवाब यहाँ पे aiff के ऑफिशियल्स को देना चाहिए। वो भी यहाँ पे एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर है, लेकिन उन्होंने उस नाइन्थ ऑफ नवंबर वाली मीटिंग को यहाँ पे क्या बोलती है अटेंड नहीं किया था। दूसरी चीज़ उन्होंने बोली कि यहाँ पे जो साजी के ऊपर वो हुआ है आई थिंक उसके रिगार्डिंग यहाँ पे क्लैरिफिकेशन भी aiff की ओर से आना चाहिए। और आज यहाँ पे उस केस की हियरिंग भी है दिल्ली हाईकोर्ट में, तो देखना काफी इंटरेस्टिंग सा बन जाता है कि क्या यहाँ पे दिल्ली हाईकोर्ट यहाँ पे नेक्स्ट डेट दे देती है या फिर इसके रिगार्डिंग जो स्टे ऑर्डर दिया है उसी को कंटिन्यू करती है ना। आज aiff भी अपना जो पक्ष है वो यहाँ पे कोर्ट में रखने वाली है, तो आई थिंक आज यहाँ पे जो साजी के अराउंड है वो थोड़ा सा क्या बोलते हैं फ्यूचर हमें क्लियर होता हुआ दिखेगा, या तो फिर नेक्स्ट डेट पड़ जाएगी तो फिर ये ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा and I don't think so कि फिर aiff की ओर से कोई क्लैरिफिकेशन आएगा। दूसरी चीज़ उन्होंने सजेस्ट की है कि भाई जो ये एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग है वो यहाँ पे आपको लाइव करनी चाहिए, उसमें छुपाने वाली क्या बात है, मतलब सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट जब लाइव होता है तो आप एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग भी लाइव कर ही सकते हो। उन्होंने ऐसा सुझाव दिया है कि इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। तो लेट्स सी यहाँ पे aiff किस तरह से इसके ऊपर रिएक्ट करती है, देखना इंटरेस्टिंग सा बन जाता है। उसके बाद बात करते हैं भाई आज होने वाले हाई ऑक्टेन मैच के बारे में, जो कि isl में भाई Mumbai City FC versus Mohun Bagan super giant and दोनों के लिए really really important match. Mumbai City भी अपने जो पिछले दो मैच है वो ड्रॉ करके आ रही है, पर्टिकुलरली जो ईस्ट बंगाल वाला ड्रॉ था आई थिंक वो काफी ज्यादा उनकी जो इस साल की जो शील्ड की रेस है उसमें उनको कहीं ना कहीं आई थिंक हर्ट कर सकता है। एंड इस मैच के साथ वो यहाँ पे फिर से mohun bagan के साथ सेम पॉइंट एंड जो यहाँ पे टेबल टॉपर है उनसे भी अपनी दूरी वन पॉइंट कर सकते हैं। एंड uh, काफी crucial match for Peter Kratky also, अभी तक एक भी मैच जीता नहीं है, दो दोनों दोनों के दोनों मैच उन्होंने ड्रॉ किए हैं। सो वो भी एक अपना first win as a Mumbai City manager देख रहे हैं। और उन्होंने जो बोला है कि पिछले दो मैच आप देखिए उन्होंने क्लीन शीट जरूर रखी है, लेकिन the issue is in front line की फ्रंट लाइन में आप देखिए विपिन सिंह उस तरह से नहीं कर पाए लास्ट मैच में, चांगते रेगुलरली खेल नहीं रहे, हरे परेरा डियास का उस तरह से फिनिशिंग नहीं आ रहा है, ग्रेग स्टुअर्ट यहाँ पे कुछ अच्छे दिख रहे हैं, तो आई थिंक रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके ऊपर भी ज़्यादा होगी। Defensively I think Tiri Griffiths Mehtab I think doing really well, so I think the issue for the Mumbai City is is in front line. अगर mohun bagan की बात करें तो उनके लिए भाई पेत्रातोस मनवीर का आना I think that's a great positive step, but I think उनकी भी डिफेंस लाइन यहाँ पे हेक्टर उससे doing well, but I think Brandon Hamill and Subhasish Bose को भी और भी ज़्यादा स्टेप अप करना पड़ेगा again this attacking Mumbai City side. And midfield में आई थिंक क्या कॉम्बिनेशन बिठाते हैं वो इंटरेस्टिंग रहेगा, क्या दीपक टांगरी को फिर से मौका मिलता है या फिर थापा एंड उसके ह्यूगो बुमो एंड कियान नसीरी, क्योंकि कियान नसीरी भी जिस तरह से परफॉर्मेंस दे रहा है आई थिंक उसकी भी जगह स्टार्टिंग इलेवन में मेरे हिसाब से तो बनती है। एंड अब यहाँ पे पेत्रादोस मनवीर सिंह आ गए हैं तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। So I think that will be also interesting decision from the John Ferrando side. And let's see यहाँ पे आई थिंक एंटरटेनिंग मुकाबला मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, काफी क्लोज फाइट होगी without a doubt and Mumbai football arena में। एंड लास्ट सीजन भी दोनों ही टीम जब भिड़ी थी आई थिंक काफी एक बेहतरीन मुकाबले हमें देखने को मिले थे। So my prediction for this match is I am going with two two draw. Let me know guys आपका क्या प्रेडिक्शन है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।
उसके बाद बात करते हैं गाइस यहाँ पे जो AFC Asian Cup है उसमें भाई यहाँ पे इस सीजन से यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी का इंट्रोड्यूशन किया गया है, जो कि पहली बार किसी भी कॉन्टिनेंटल लेवल के टूर्नामेंट में किया जा रहा है। And that's a great to see कि और भी ज़्यादा जो मतलब आपको फीफा वर्ल्ड कप में भी देखने को मिली थी उसी टेक्नोलॉजी को यहाँ पे इन्होंने कंटिन्यू किया है। एंड और भी ज़्यादा आप यहाँ पे जो वीआर के डिसीजन है या फिर ऑफसाइड के जो डिसीजन है पर्टिकुलरली जिसमें मतलब क्या बोलते हैं कि क्लियरिटी चाहते हैं, वो आई थिंक इससे मिल पाएगी एंड सारे के सारे मैचेस में इंप्लीमेंट होगा। So I think that is a good step step from the AFC. उसके बाद लास्ट में बात करते हैं भाई I-League 3 के बारे में। तो I-League 3 का जो फाइनल राउंड है प्लेऑफ वाला वो यहाँ पे 22 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है और इसको आप देख पाएंगे स्पोर्टकास्ट इंडिया लाइव के यूट्यूब चैनल के ऊपर। एंड यहाँ पे एक वीक का ये पूरा जो टूर्नामेंट है वो आपको गोवा में खेला जाएगा। यहाँ पे डेम्पो, डेम्पो एससी गोवा, बेंगलुरु एससी और ये सारी टीमें काफ़ी ज़्यादा फेवरेट लग रही है। केरला यूनाइटेड भी है, क्लासा एफसी, तो पांच टीमों के बीच में टक्कर है। एंड लेट्स सी कौन सी यहाँ पे टीमें I-League 2 में क्वालिफाई होती है, वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग सा बन जाता है। तो लेट मी नो गाइस, आप क्या सोचते हो कि कौन सी टीमें हमें I-League 2 में देखने को मिलेगी। तो that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।